नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टू The Point channel में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में यूपीटेट एग्जाम के लिए हिंदी के टॉप 30 प्रश्नों को देखेंगे। आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो को दोस्तों आप लोग MOCK TEST के रूप में देखिए। यहाँ पे आपको 30 प्रश्न मिलेगा, तीसों प्रश्न का उत्तर आपको बताना है और लास्ट में पूरा स्कोर बताना है कि 30 में आपका कितना सही हो रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं और सभी प्रश्नों को ध्यान से देखते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, विद्यालय शब्द में है, विद्यालय में कौन सी संधि है आपको बताना है। ऑप्शन है स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि या इनमें से कोई नहीं। आपका जवाब क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, विद्यालय का अगर संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा, विद्याधन आलय। विद्याधन आलय मतलब कि आ के बाद फिर से आ आ रहा है, इसका मतलब यहाँ पे क्या है, दीर्घ स्वर संधि है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, विद्यालय शब्द में दीर्घ स्वर संधि है। दीर्घ संधि किसे कहते हैं दोस्तों, जब अ आ इ ई और उ ऊ के बाद पुनः वही वर्ण आए तो वहां पे दीर्घ संधि होता है। ठीक है, जैसे कि गिरीन्द्र की बात करते हैं तो गिरिधन इंद्र बराबर गिरीन्द्र, या भानुदय की बात करते हैं तो भानुधन उदय बराबर भानुदय, इन सब में दोस्तों दीर्घ स्वर संधि है। बात करेंगे दोस्तों व्यंजन संधि की, तो व्यंजन संधि किसे कहते हैं, व्यंजन से स्वर अथवा स्वर से व्यंजन के मेल से उत्पन्न विकार को व्यंजन संधि कहते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। व्यंजन के एग्जाम्पल की बात करें तो जैसे दिग्गज हो गया, वांग्मय हो गया, वांग्मय का संधि विच्छेद वाग्धनमय, दिग्गज का दिग्धनगज, ये सभी व्यंजन संधि के उदाहरण है। विसर्ग संधि की बात करते हैं दोस्तों तो विसर्ग के साथ स्वर या व्यंजन के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे हम विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे निश्चय हो गया, निष्कपट हो गया, ये सभी दोस्तों विसर्ग संधि है। निश्चय का संधि विच्छेद क्या होगा, निधन चय, निष्कपट का निधन कपट। तो दोस्तों इसमें आपसे पूछा गया था कि विद्यालय शब्द में कौन सी संधि है, तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन सही है, स्वर संधि है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, पवन शब्द का संधि विच्छेद होगा। यहाँ पे दोस्तों आपको पवन का संधि विच्छेद बताना है। ऑप्शन है प धन वन, प धन अन, पो धन अन या पौ धन ना। यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। आपका राइट आंसर है दोस्तों पवन का संधि विच्छेद होता है पो धन अन बराबर क्या होता है, पवन। पवन का संधि पूछे कि पवन में कौन सी संधि है, तब आपका जवाब होगा दोस्तों इसमें अयादि संधि है। अयादि संधि दोस्तों किसे कहते हैं, यदि ए ए ओ औ के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो क्या होता है, ए का क्या हो जाता है आय, और बड़े ए का आय, ओ का औ और बड़े औ का आओ हो जाता है। ठीक है, जैसे कि पवन हो गया, ये जो है अयादि संधि का उदाहरण है। नयन हो गया, नायक हो गया, पावक हो गया, ये सभी दोस्तों अयादि संधि के उदाहरण है। अगला प्रश्न देखेंगे, हिंदी में वचन होते हैं, आप लोग बताइए कितने वचन होते हैं, एक, दो, तीन या अनगिनत। तो दोस्तों याद रखिएगा हिंदी में कुल दो वचन होते हैं। कौन कौन होते हैं, एक वचन और बहुवचन। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, आगरा का बहुवचन होगा। यहाँ पे दोस्तों आपको आगरा का बहुवचन बताना है। ऑप्शन है आगरे, आगरो, आगरे या फिर बहुवचन नहीं होगा। तो आपका जवाब क्या है यहाँ पे आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों आगरा शब्द का जो है बहुवचन नहीं होता है, आगरा का बहुवचन नहीं होता, इसलिए आपका यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, बहुवचन नहीं होगा। क्यों नहीं होता है, क्योंकि आगरा दोस्तों क्या है, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है और व्यक्तिवाचक संज्ञा का बहुवचन नहीं होता है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, जिन शब्दों में प्रयोग के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं होता है उन्हें क्या कहा जाता है। जिन शब्दों में प्रयोग के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं होता है उन्हें क्या कहा जाता है, आपको बताना है। ऑप्शन है पद या विकारी शब्द या अविकारी शब्द या पदबंध। तो यहाँ पे दोस्तों आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, ऐसे शब्द जिसके रूप में लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि में दोस्तों परिवर्तन के बावजूद कोई विकार उत्पन्न नहीं होता है उन्हें हम क्या कहते हैं? अविकारी शब्द कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों आपका सी ऑप्शन सही है। यहाँ पे पूछा गया था कि जिन शब्दों में प्रयोग के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं होता है तो उसे क्या कहा जाता है? उसे अविकारी शब्द कहा जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, यहाँ पे आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। बात करें दोस्तों विकारी शब्द की, विकारी शब्द किसे कहते हैं? तो ऐसे शब्द जिसके रूप में लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि में दोस्तों परिवर्तन होने पर विकार उत्पन्न हो जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं? विकारी शब्द कहते हैं। पद की बात करें दोस्तों, पद किसे कहते हैं? जब कोई शब्द किसी वाक्य में मिला दिया जाता है तब उसे हम पद कहते हैं। पदबंध की बात करें दोस्तों तो वाक्य के उस भाग को जिसमें से एक पद परस्पर संबद्ध होकर अर्थ तो देते हैं किंतु पूरा अर्थ नहीं देते हैं तो उसे हम पदबंध कहते हैं या हम वाक्यांश भी उसे कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपका अविकारी शब्द बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखेंगे, शब्द के सही रूप का चयन कीजिए। शब्द के सही रूप का चयन करना है, आप लोग बताइए तृष्णा या तृष्णा या ये वाला तृष्णा या ये तृष्णा, कौन सा सही है आपको बताना है यहाँ पे सही शब्द। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? यहाँ पे डी ऑप्शन आपका बिल्कुल शुद्ध रूप है। तृष्णा शब्द दोस्तों वर्तनी की दृष्टि से यहाँ पे बिल्कुल शुद्ध है। ठीक है, बाकी तीनों यहाँ पे गलत है। अगला प्रश्न देखेंगे, कवि का स्त्रीलिंग रूप होगा। कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या है आपको बताना है। ऑप्शन है कवित्री, कवि, कवयित्री या कवित्री। तो आपका जवाब क्या है आप लोग यहाँ पे बताइए। देखिए दोस्तों, कवि का स्त्रीलिंग क्या होता है? कवि का स्त्रीलिंग होता है कवयित्री। इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा गया है। तो कवि का स्त्रीलिंग क्या होता है? कवयित्री होता है, इसको याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न दोस्तों आप लोग ध्यान से देखिए और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर भी आप लोग comment में जरूर बताइए। लास्ट में पूरा भी स्कोर बताइए कि आपका तीस में कितना सही हो रहा है। संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में बिना किसी परिवर्तन के प्रयुक्त होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? संस्कृत कहते हैं, तद्भव कहते हैं, तत्सम कहते हैं, देशज कहते हैं। तो यहाँ पे आपका जवाब क्या होगा? संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में बिना किसी परिवर्तन के प्रयुक्त होते हैं उन्हें हम तत्सम शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? तत्सम शब्द कहते हैं दोस्तों, इसको याद रखिएगा। यहाँ पे दोस्तों आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तद्भव किसे कहते हैं? वे शब्द जो या तो सीधे प्राकृत से हिंदी भाषा में आ गए हैं या प्राकृत के द्वारा संस्कृत से निकले हैं उन्हें हम तद्भव कहते हैं। तो तद्भव ध्यान रखिएगा। देशज की अगर बात करें दोस्तों तो देशज वे शब्द जिनकी व्युत्पत्ति का पता नहीं चलता उन्हें हम देशज शब्द कहते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों तत्सम आपका बिल्कुल सही है। जब किसी समास में दोनों शब्द प्रधान हो तो उसको कहते हैं, क्या कहते हैं आप लोग बताइए? द्वंद्व समास, द्विगु समास, प्रधान समास या तत्पुरुष समास। यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या है दोस्तों? जब किसी समास में दोनों शब्द प्रधान होते हैं तो उसे हम द्वंद्व समास कहते हैं और इसका विग्रह जब किया जाता है द्वंद्व समास का तो इसके बीच में और शब्द आ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान रखिए, यहाँ पे आपका द्वंद्व समास है। द्विगु समास की बात करें दोस्तों तो द्विगु समास जिस समास का प्रथम पद संख्यावाची होता है और अंतिम पद जो है संज्ञा होता है उसे हम द्विगु समास कहते हैं। जैसे कि त्रिभुज हो गया, चतुर्वेद हो गया, ठीक है, ये सभी दोस्तों संख्यावाची हैं, इसलिए आपका यहाँ पे द्विगु समास है।
बात करेंगे तत्पुरुष समास की दोस्तों, तो जिस समास का अंतिम पद प्रधान होता है उसे हम तत्पुरुष समास कहते हैं। ठीक है, जैसे कि स्वर्गवास और मेघाच्छन्न या मेघ से आच्छन्न जिसे कहते हैं, गृहागत, ये सभी आपका तत्पुरुष समास है। अगला प्रश्न देखेंगे, शुद्ध शब्द बताना है आपको, यहाँ पे कौन सा शब्द शुद्ध है? उज्ज्वल या उज्ज्वल या उज्ज्वल, ये वाला उज्ज्वल। आपका सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका शुद्ध शब्द क्या है? डी ऑप्शन है, उज्ज्वल जो लिखा गया है यह बिल्कुल आपका शुद्ध है, बाकी तीनों विकल्प यहाँ पे गलत है। अनुरक्त का विलोम पूछा गया है दोस्तों, आप लोग बताइए इसका आंसर क्या होगा? आरक्त, विरक्त, निरक्त या आसक्त। तो यहाँ पे आपका सही जवाब क्या होगा? अनुरक्त का विलोम दोस्तों क्या होता है? विरक्त होता है, इसको याद रखिएगा। आसक्त का विलोम क्या होता है? आसक्त का विलोम अनासक्त होता है, इसे भी ध्यान रखिएगा। यहाँ पे अनुरक्त का पूछा गया था तो इसका विरक्त बिल्कुल सही है। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते चलिए। निम्न में से किस समूह में सभी शब्द तत्सम है आपको बताना है। ऑप्शन है शर्करा, पवन, ज्येष्ठ, अग्नि, काष्ठ, घृत, घोड़ा, कारीगर, ओष्ठ, किताब, नानी, चाकू, निष्ठुर, चम्मच, हाथी, कार्य। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन से समूह में केवल तत्सम शब्द है। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है दोस्तों, शर्करा, पवन, ज्येष्ठ, अग्नि। यहाँ पे शर्करा, पवन, ज्येष्ठ, अग्नि, ये सभी शब्द समूह दोस्तों क्या है? तत्सम शब्द समूह है। ठीक है, बाकी तीनों यहाँ पे जो है सही नहीं है, केवल ए ऑप्शन आपका यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखेंगे, किस शब्द में कु उपसर्ग नहीं लगा है आपको बताना है। ऑप्शन है कुरूप, कुशल, कुकर्म या कुचाल। यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या है? आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कुशल जो लिखा गया है इसमें आपका कु उपसर्ग नहीं लगा हुआ है। बाकी तीनों में कुरूप में कु उपसर्ग लगा है, कुकर्म में भी कु लगा है उपसर्ग, कुचाल में भी कु उपसर्ग लगा है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, इसमें जो है कु उपसर्ग नहीं लगा है और यही आपको बताना था। अगला प्रश्न देखेंगे, इन प्रत्यय का प्रयोग किस शब्द में हुआ है? पुजारिन, कठिन, चिन्ह या मीन। तो राइट आंसर आपका क्या है आप लोग बताइए comment में। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका पुजारिन शब्द जो लिखा गया है इसमें आपका क्या लगा हुआ है? इन प्रत्यय लगा हुआ है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, और इन प्रत्यय से अगर कोई और एग्जाम्पल पूछा जाए तो जैसे कि नातिन हो गया, नागिन हो गया और मालकिन हो गया, इन सभी में दोस्तों क्या है? इन प्रत्यय लगा हुआ है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, कठिन, चिन्ह, मीन, इन सब में इन प्रत्यय आपका बिल्कुल नहीं लगा है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, जिसमें पहला पद संख्यावाचक हो और जो किसी समूह विशेष का बोध कराए उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, अव्ययीभाव समास या द्विगु समास। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है दोस्तों द्विगु समास कहते हैं, जिसमें पहला पद क्या होता है? संख्यावाची होता है, उसे हम द्विगु समास कहते हैं, इसको याद रखिएगा। बात करें दोस्तों द्वंद्व समास की, तो द्वंद्व समास किसे कहते हैं? जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं और दोनों संज्ञाएं अथवा विशेषण हो, वहां द्वंद्व समास होता है। ठीक है, और इसका विग्रह करने पर क्या होता है? बीच में और शब्द आ जाता है, जैसे कि देश विदेश, देश और विदेश, जैसे कि राधा कृष्ण, राधा और कृष्ण। इसी प्रकार से कर्मधारय की बात करते हैं दोस्तों, तो कर्मधारय समास किसे कहते हैं? कर्मधारय का प्रथम पद क्या होता है? विशेषण होता है और दूसरा क्या होता है? विशेष होता है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि महाकवि हो गया, महाकवि क्या है, इसमें कर्मधारय समास है। जैसे कि महान है जो कवि, कवि कैसा है, महान है, तो यहाँ पे कर्मधारय समास हो जाएगा। अव्ययीभाव समास की बात करते हैं दोस्तों, तो इस समास में प्रथम पद अव्यय होता है और द्वितीय पद जो है संज्ञा होता है, तो यहाँ पे अव्ययीभाव समास होता है, जैसे कि यथाशीघ्र। अगला प्रश्न देखेंगे, द्वंद्व समास है, द्वंद्व समास का एग्जाम्पल यहाँ पे बताना है, लंबोदर, अंधकूप, नर नारी, शरणागत। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। द्वंद्व समास जिसमें योजक चिन्ह लगा हो दोस्तों, यहाँ पे देखिए नर नारी में योजक चिन्ह लगा हुआ है और इसका विग्रह क्या हो जाएगा, नर और नारी। तो यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगा, द्वंद्व समास हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, नगर में रहने वाले को क्या कहा जाता है आपको बताना है। ऑप्शन है शहरी, नागर, नर नारी, शरणागत। आपका सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों नगर में रहने वाले को नागर कहा जाता है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, जातिवाचक संज्ञा नहीं है, कौन सा जातिवाचक संज्ञा नहीं है, शैशव, लोहा, लकड़ी या पुस्तक। तो यहाँ पे दोस्तों आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, शैशव। शैशव शब्द क्या है दोस्तों, ये जातिवाचक नहीं है, यह क्या है, एक भाववाचक संज्ञा है। शैशव शब्द क्या है, एक भाववाचक संज्ञा है। बाकी लोहा, लकड़ी, पुस्तक ये सभी क्या है, ये जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण है, तो इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्न में से किस वाक्य में संप्रदान कारक है आपको बताना है। ऑप्शन है मेरा घर स्टेशन से बहुत दूर है, राम घर पर सो रहा है और राजा ने निर्धनों को कंबल दिए, निसार खेलता है। यहाँ पे बताना है कि किस वाक्य में संप्रदान कारक है। संप्रदान कारक का चिन्ह क्या होता है दोस्तों, संप्रदान कारक का चिन्ह होता है को या के लिए होता है। क्या होता है, को होता है या फिर के लिए होता है। तो जिस वाक्य में को या के लिए होता है वहां पे संप्रदान कारक होता है। यहाँ पे देखिए को यहाँ पे चिन्ह लगा हुआ है, राजा ने निर्धनों को कंबल दिए, तो इसका मतलब इस वाक्य में क्या है, संप्रदान कारक है, इसको ध्यान रखिएगा। तो कारक का चिन्ह आपको जरूर याद रखना है, एक बार आप सुन लीजिए। कर्ता का क्या होता है, कर्ता का ने, कर्म का को, करण से के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से अलग होने के अर्थ में, संबंध का के की रा रे री, अधिकरण में पर, संबोधन हे अरे, ये सभी दोस्तों कारक के चिन्ह है, इनको याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, वह स्वतः ही जान जाएगा में वह सर्वनाम क्या है। वह सर्वनाम क्या है आपको बताना है। क्या ये पुरुषवाचक सर्वनाम है, निजवाचक सर्वनाम है, संबंधवाचक सर्वनाम है या अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। तो यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों वह स्वतः ही जान जाएगा, इस वाक्य में वह शब्द जो है ये क्या है, पुरुषवाचक सर्वनाम है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखेंगे, संयुक्त क्रिया का उदाहरण कौन सा वाक्य है आपको बताना है। ऑप्शन है रस्सी जल गई, सीमा पड़ रही है, तुम प्रतिदिन पढ़ने आया करो, बच्चा सोता है। यहाँ पे दोस्तों संयुक्त क्रिया का उदाहरण बताना है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर है तुम प्रतिदिन पढ़ने आया करो, यह क्या है, एक संयुक्त क्रिया का उदाहरण है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। देखिए दोस्तों जब दो या दो से अधिक धातुओं के मेल से कोई क्रिया बनती है तो उसे हम संयुक्त क्रिया कहते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखेंगे, सरल या साधारण वाक्य किसे कहते हैं आपको बताना है। ऑप्शन है जो छोटा हो, जिसका अर्थ सरलता से समझ में आ जाए, जिसमें एक कर्ता और अनेक क्रियाएं हो, जिसमें एक उद्देश्य, एक विधेय और एक ही क्रिया हो। तो आपका सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। यहाँ पे आपको बताना है सरल या साधारण वाक्य किसे कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा जिसमें एक उद्देश्य, एक विधेय और एक ही क्रिया हो, वह जो है सरल या साधारण वाक्य कहलाता है। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मोहन बाजार जा रहा है, इस वाक्य में उद्देश्य क्या है आपको बताना है। ऑप्शन है मोहन, खरीदारी, घूमना या बाजार। तो आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। यहाँ पे देखिए दोस्तों, मोहन बाजार जा रहा है, इसमें आपका मोहन शब्द क्या है, एक उद्देश्य है या कर्ता कह सकते हैं। ठीक है, क्या है यहाँ पे मोहन शब्द आपका उद्देश्य है। ठीक है, और बात करें दोस्तों बाजार की, तो बाजार क्या है, बाजार यहाँ पे आपका कर्म हो जाएगा और जा रहा है यह क्या है, यह एक क्रिया है। ठीक है, तो यहाँ पे उद्देश्य पूछा गया था तो मोहन आपका उद्देश्य है। अगला प्रश्न है निम्न में से मिश्रित वाक्य क्या है आपको बताना है। वर्षा हो रही है, मैं पढ़ता हूँ और वह खेलता है, सुधीर पढ़ता है, मैंने सुना है कि नीना पास हो गई है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मिश्रित वाक्य क्या है। राइट आंसर होगा दोस्तों आपका यहाँ पे मैंने सुना है कि नीना पास हो गई है, यह आपका क्या है, मिश्रित वाक्य है। ठीक है, जिस वाक्य में दोस्तों एक साधारण वाक्य के अतिरिक्त उसके अधीन कोई दूसरा उपवाक्य हो उसे हम मिश्रित वाक्य कहते हैं। ठीक है, जैसे मैंने सुना है कि नीना पास हो गई है, यह आपका मिश्रित वाक्य का उदाहरण है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, किसी के कथन को उद्धृत करते समय किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है आपको बताना है। विस्मयवाचक चिन्ह, अवतरण का चिन्ह या फिर प्रश्नवाचक चिन्ह या निर्देशक चिन्ह। तो यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, किसी के कथन को उद्धृत करते समय अवतरण या उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे दोस्तों आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। किसी के कथन को उद्धृत करते समय याद रखिएगा अवतरण या उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है सही विराम चिन्हों वाला वाक्य क्या है आपको बताना है। सही विराम चिन्ह वाला बताइए। जो पत्र आज आया है कहाँ है, क्या यह सही है? जो पत्र आज आया है कहाँ है, जो पत्र आज आया है कहाँ है। विराम चिन्ह आप देखिए किसमें सही है आपको वही बताना है। तो राइट आंसर आपका क्या है आप लोग बताइए चारों विकल्पों में। यहाँ पे दोस्तों देखिए सही आंसर आपका यहाँ पे क्या है, ए ऑप्शन, जो पत्र आज आया है वह कहाँ है, ये जो है आपका सही विराम चिन्ह वाला वाक्य है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शेर को सामने देखकर यह वाक्य किस मुहावरे से पूर्ण होगा? शेर को सामने देखकर आगे क्या भरा जाएगा आपको बताना है। ऑप्शन है मैं सातवें आसमान पर पहुंच गया, मैं आग बबूला हो उठा, मैंने आसमान सिर पर उठा लिया, मेरे प्राण सूख गए। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। तो राइट आंसर दोस्तों आपका यहाँ हो जाएगा डी ऑप्शन, मेरे प्राण सूख गए। शेर को देखने के बाद दोस्तों आदमी वैसे ही डर जाता है, ठीक है, डर के मारे उसका प्राण सूख जाता है, ऐसा आप कह सकते हैं। तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा, शेर को सामने देखकर मेरे प्राण सूख गए, यह वाक्य जो है इस खाली स्थान को पूरा करता है। तो डी ऑप्शन दोस्तों आपका यहाँ पे बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सही मुहावरा है, यहाँ पे आपको सही मुहावरा बताना है। ऑप्शन है नेत्रों में मिट्टी डालना, आंखों में रेत फेंकना, आंखों में धूल झोंकना, आंखों में कचरा डालना। यहाँ पे सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। सही मुहावरा आपको यहाँ पे बताना है। तो राइट आंसर होगा दोस्तों यहाँ पे आपका आंखों में धूल झोंकना, यह आपका बिल्कुल सही मुहावरा है। बाकी नेत्रों में मिट्टी डालना यह बिल्कुल गलत है, आंखों में रेत फेंकना यह कोई मुहावरा नहीं है, आंखों में कचरा डालना यह भी कोई मुहावरा नहीं है। तो सही मुहावरा है आंखों में धूल झोंकना। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाथ ना आना इस मुहावरे का निकटतम अर्थ क्या है? हाथ ना आने का मतलब क्या होता है? पकड़ में ना आना, बहुत बड़ा होना, हाथों का व्यायाम करना, हाथ फैलाना। तो यहाँ पे सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। आपका राइट आंसर होगा दोस्तों हाथ ना आने का अर्थ होता है पकड़ में ना आना। क्या होता है? पकड़ में ना आना। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। सिर फिर जाना का अभिप्राय क्या होता है आपको बताना है। सिर फिर जाना, चक्कर आ जाना, अहंकारी हो जाना, सरदर्द हो जाना, पीछे मुड़कर देखने लगना। तो आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों सिर फिर जाना इसका मतलब होता है अहंकारी हो जाना। ठीक है, क्या होता है? अहंकारी हो जाना। यहाँ पे दोस्तों आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपका यहाँ पे 30 प्रश्न पूरा कंप्लीट हो गया। यह वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग comment में जरूर बताइए और अपना पूरा स्कोर बताइए कि 30 में आपका कितना सही हो रहा है। दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।